नमस्कार शहर के लोगप्रिय न्यूज चैनल सिटी न्यूज में आप सभी दर्सकों का स्वागत है अभी तक की तमाम खबरों को ले कर्मानिशा बर्णवाल तो चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं और नज़ डालते हैं आज के हेडलाइन्स पर स्रदाभाव से की गई आदिदेव भगवान विश्व कर्मा की पूजा अराधना कोरोना की वज़स से उत्साह रहा फीका सामाने ढंक से विभिन दुकानों, प्रतिष्ठानों और कलकर खानों में की गई पूजा अर्चना भक्ती भाव से भरा रहा माहौल प्रधानमंत्री नरिंद्र मोधी के जन्म दिवस पर आयोजित हुए कई कारिक्रम भाजपनेता संजित सिंग ने किया रक्तदान तो मेर सुनेल पासवान ने बाटे फल इधर अखिल भार्दिये सर्व वैस से महासभा ने केक काटकर किया इस दिवस को सेलिब्रेट बन्याडी ओपन कास्ट के सुरक्षा गाड की हुई हत्या मचा कोहराम जाच परताल में जूटे पुलिस और जर्या गादी में नदी में डूबने से एक तीन वर्सी बच्चे की हुई मौत सोक में डूबे परिजन सदर अस्पताल से बिना पोस्ट माटम कराए बच्चे के सव को घर ले गए परिजन और अब खबरे विस्तार से विश्वकर्मा भगवान की पूजा को लेकर जिले के वभन निर्मान प्रतिस्थानों कल कार खानों में माहौल भक्ति भाव से भरा रहा हलाकी कोरोना की वज़ा से बेहत सामान्य धंग से शहर और आसपास के इलाकों में वधिविधान से देव सिल्पी भगवान विश्वकर्मा की पूजा अर्चना की गई इस दोरान विभन निर्मान प्रतिस्थानों कल कार खानों में माहौल भक्ति भाव से भरा रहा हलाकि इस बार कोरोना का असर विश्व कर्मा पूजा पर भी देखने को मिला बेहत सामाने ढंक से सहर और आसपास के इलाकों में देव सिल्पी भगवान विश्व कर्मा की पूजा आर्चना की गई बस पड़ाओ के नीचे स्रधालूओं ने मुर्ते स्थापित कर पूजा उपासना की इधर सहर के सरस्वती सिसु विद्यमंदीर में भी पूजा आर्चना की गई पूजा आर्चना की पूजा आर्चना की गई इसी तरह गिरडी के विभे नकालकार खानों में भी मुर्ते स्थापित कर आदी देव की आराधना की गई इस करम में मुहनपूर के लाल स्थील में भी विद्य विधान से विश्वकर्मा पूजा की गई इस दौरान समाजिक दूरी का भी ख्याल रखा गया मौके पर लाल स्थील के निदेशक जय प्रकास लाल, विजय लाल, बबलू लाल, डॉक्टर विकास लाल समेत कई खासो आम उपस्थेत रहे कुछ और लाल समत्थ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के उपलक्ष में भाजपा के द्वारा सेवा सप्ताह मनाया जा रहा है इसी कड़ी में भाजपानेता संजित सिंग पपू ने सेवा भाव से गुरुवार को सदर अस्पताल के ब्लड बैंक में अपना रक्तदान किया जिससे किसी जरुतमंद का सहयोग हो सके बताया गया कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी युवाओं के प्रेडना स्रोत है वे दिरगायू हो और सदा निरोगी रहे यही कामना करोडो देशवासी कर रहे हैं उनिक स्वास्त की कामना के साथ तमाम भाजपाई सेवा भाव से सेवा सप्ता को सफल बनाने में लगे हुए हैं आज गेज के रिजर सश्वी प्रधान मंत्री आदरिक युप के सिल्वकार स्रीमान नरेंग मोदी जी का जन्दिवास है और इसे हमारी पार्टी सेवा सप्ता के रूप में मना रही है मैं आज अपने प्रधान मंत्री के जन्दिवास पर रख्त दान करके मैं किसी का सेवा करना का उदेश है मेरा कि जो सेवा भाव लेके मोदी जी चले हैं उससे हम सब को सीखना चाहिए आज वो पूरा अपना शमर्पन जो है देश के पर्टी लगाएं को हैं तो हम जैसे कारी करता है भी बहुत कुछ सीखते हुए उनसे उसी सीख से ट्रेणर लेते हुए मैं अपना रख्तदान आज ब्लट बैंक में कर रहा हूँ जिससे किसी मरीज का स्वास्त में उदा पहुचेगा इसी निमीताज में कर रहा हूँ मैं पार्टी पुरे 14 तारी से ही सेवा सब्ता चला रही है गरीमों के बीच फल बित्रण करना यंत्र बित्रण करना चस्मा बित्रण करना प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के सतरवे जन्व दिवस के उपलक्ष में सेवा सप्ता के तहत नगर निगम के महापौर सह भाजपा नेता सुनिल पासवान ने शेत्र के कई एलाकों में जरुरत मंदों के बीच फलों का वितरन किया और उनकी लंबी उम्र की कामना की इस दोरान कई भाजपाई मौझूद थे नगर निगम के महपौर सभाजपा नेता सुनिल पास्वान ने गुरुवार को निगम छेतर के पांडेडी सिर्शिया सितलपूरा देस्थानों पर जरुतमंदों के बीच फलों का वितरन किया यह कारिकरम प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के सत्तरवे दिवस के उपलक्ष में किया गया मौके पर छोटे पास्वान उमेश कुमार संजय हजाम तथान्य ग्रामिन मौजूद रहे बताया गया कि देश के प्रधान मंत्री पूरे देशवासियों के आदर्स हैं उनके आयागर ऄंधान मंही चर्शादाफान मंत्री बति प्रधान मंत्री आजिकितं सिरगति आज़ासियों के दिनmachenां ईरिकलिक उयाँ ग्रणोर संगे देशवान मंत्री उंक्लिधान क JUSTunden जिएक होगान इसाइँ आइक, आफ़े तेटाम है मोजीन जिए का जनम है, आखा़े अ आज सबसे पहले इस जगत के सिल्फी का बावब विश्कर्मा की पुजा कि अब सभी तमाम गिरिडी वासियों के साथ हम संप्रून जहारखन वासियों और देश वासियों के अपनी वोड़ से पढ़ाई और सुब कामनाये देते हैं साथ ही साथ भारतिय जन्ता पार्टी परिवार के लिए और इस देश के लिए सबसे वरी खुशी की बात आज हमारे इस देश के सबसे परदान मंत्री प्रमादर निये नरंद्र भाई मोदी जी का सतरवा जनम दिवस है उस जनम दिवस के सुब अवसर पर हम लोग ने परसाद के रूप में सतर घरों में जा करके और सभी को फल बित्रन करने का काम किया है और वैसे में हम अपनी ओर से इस देश को इस देश की परदान मंत्री को और गिरिडी की जन्ता की ओर से हम बढ़ाई देते हैं अखिल भारतिये वैसे एक्ता महासभा की ओर से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जन्ता की ओर से देश के प्रधान मंत्री मोदी के जन्ता महासभा की ओर से देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर अमबेतकर चौक में एक कारेक्रम आयोजित कर महासभा की मह इसको लेकर अमेटकर चौक में महासभा की जार्खन महिला प्रकोष्ट की प्रदेश सध्यक्ष रागनी लहेरी साहा और गिरेडी जिलाध्यक्ष रेनु सेट के नित्रेतों में एक कारिक्रम किया गया। अन्य देशों के मुकाबले COVID-19 के प्रकोप से काफी हद तक बच पाया है। प्रदेश महामंत्री महिला प्रकोष्ट ललिता बर्नवाल प्रदेश मेडिया प्रभारी महिला प्रकोष्ट रूपा गुपता महिला प्रकोष्ट जिलाध्यक्ष गिरेडी रेनु सेट मधु गुपता भदानी अनिता कुमारी सिम्मी बर्नवाल रिंकी बर्नवाल आदीन समस्त देश्वासियों को अखिल भारतिय सर्ववैस से एक्ता महासभा की ओर से हार्दिक बधाई वसुपकामनाय प्रेशित की है अखिल भारतियों को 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 अ अखिर भार की शर्वे बैस्ट महाशभा की और से हम लोग सब बहने शरी नरेंद मोदी के जन्मिदी मनाए और उसमें हम लोगों ने मिल कर केक काटा और उसके बाद हम लोग सब भी को फल बितरन करेंगे बिस्किट है फल है मिठाई है सब का बितरन करेंगे और आसा करेंगे कि नरिंद मोरी जी जो है वो हम लोग को बहुत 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 हम लोग बधाई दे रहे हैं और आज विसकर्मा पुजा भी है विसकर्मा जी जैसे एकदम अश्ट्रॉंग है उसी तरह मेरे नरिंद मोरी जी भी बहुत अश्ट्रॉंग है और हम लोग चाहेंगे कि ये सतर्मा नहीं, वो 170 वर्शुधाट अपना मनाएं और हम लोग को खुब मदद करें और जितनी महलायों को खुब आगे बढ़ाएं हम लोग उनसे यही कामना करते हैं आज अखिल भारतिय स्वर्वेस एकता महासभा की और से, पूरे जहारकन में और गिरेडिक जिला में आदर्ण्य प्रधान मंतरी, नरेंद्रु मोनी देश के यसस्वी प्रधान मंतरी, सुर्मोर, हमारे आदर्ण्य प्रधान मंतरी जी का आज हम लोग सब ये पैसे समाज की बड़े मना रहे हैं और हमें ये बड़े मनाते हुए बहुत ही गर्व महसूस हो रहा है साथ ही साथ हमारे राश्टिय अध्याक्ष नौनी गुपता जी और हमारे जार्खन परदेश के अध्याक्ष डॉक्टर विकाश लाल जी ने भी बहुत-बहुत सुपकामनाये दी हैं जैसे वैस्विक हमारी से मोदी जी के कारण ही बच पाया है धारा 370 हो या मुश्लिम महलाओं को तीन तलाग से अजादी हो या राम मंदिर का निर्मान हो या फिर गद्दार चीन को मुटोर जवाब देना हो ये सभी हमारे मोदी जी कुसल कारी से कर रहे हैं और आगे भी क जैसा कि आज शृष्टी के सिल्पकार भगवान विशकर्मा जी का जर्म दिर है और उसी के साथ हमारे बेज के सिल्पकार नरिंद्र गूदी जी का भी जर्म दिर है जहां चिकित्सकों ने बच्चे को मुरत घोशित कर दिया मुफसिल थाना छेत्र के ज़रिया गादे इस्थेत उसरी नदी में डूबने से एक तीन वर्सिय बच्चे की मौत हो गई बताया गया कि असलम अंसारी का पुत्र मुफसिन अंसारी नदी में नहाने के क्रम में अचानक डूब गया इस्थानिये लोगों ने उसे नदी से निकाला और आनन फानन में सदर अस्पताल पहुँचे जहां चिकित्सकों ने बच्चे को मुरत घोशित कर दिया गटना से कोहराम मच गया परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो उठा बाद में परिजन बच्चे के सव को बिना पोस्ट माटम कराए है मिट्टी देने के लिए लेकर चले गए जमुअ थान शेत्र के कारूडे में औल्टो और मोटर साइकल में हुई टकर से मोटर साइकल सवार कर्माटार निवासी नकुल यादव और आशिश यादव घायल हो गया मौके से कार चालक कार लेकर फरार हो गया वहीं दोनों घायलों को प्रात्मे किलाज के बाद एक की गंभीर स्थती को देखते हुए उसे धनबाद रेफर कर दिया गया है जमुआ धाना छेतरी के कारोडी में और आल्टो और मोटर साइकल में टक्कर हो गयी जिसमें मोटर साइकल सवार नकुल यादव वासीस यादव घायल हो गये इसानिये लोगों ने आननफानन में एम्बुलेंस बुला कर दोनों को गिरेडी सदर अस्पताल भेज दिया आचालक कार लेकर फरार हो गया गटना में नकुल यादव को गंभीर चोटाई है उसे बहतर इलाज के लिए धनबाद रेफर कर दिया गया वहीं आसीस यादव का इलाज फिलहाल सदर अस्पताल में ही चल रहा है कहां पर एक्सिडेंट हुआ है कौन सा गाली से हुगा था आप लोग क्या चीज़ में था और क्या चीज़ से हुगा एक्सिदेंट फर विलर था गाली पकड़ाया है भाग विया है और दूसरे मोर मारा है कब हुआ यह चीज़ देन आप लोग का घर कहा है कर्मा टार क्या नाम हो आपका कितना उमर होगा जमुआ के कारोडी में एक सडक हाथसे में कर्मा टार निवासी आशीष कुमार यादव की मौत हो गई बताय गया कि चितरडी जाने के करम में इनकी बाईक असंतुलत होकर जीकेसी कमपणी की गाड़ी में जा टकराई जिसके बाद धनबाद ले जाने के करम में इन्होंने दम तोड़ दिया कर्मटार निवासी आशीष कुमार यादव गुरुवार को अपने दोस्त से मिलने चितरडी जा रहा था इसी करम में कारोडी के पास सडक हाथसे में ये बुरी तरह से घायल हो गया घायल को अननफानन में गिरेडी सदर अस्पताल लाया गया जहां से गंभीर हालत को देखते हुए इसे धनबाद रेफर कर दिया गया हलाके रास्ते में ही आसीष की मौत हो गई बताया गया कि चितरडी जाने के करम में कारोडी पेट्रोल पंप के पास अचानक बाई का संतुलित हो गयी और रोट किनारे खड़ी जीकेसी कंपनी की गारी से जाटक राई और आसीष बीच सड़क पे ही गिर पड़ा गटना में इसे गंभीर चोट लगी 108 एंबूलेंस से इसे गरेडी सदर अस्पताल लाया गया लेकिन हालत नाजुक होने की कारण उसे धनबाद रेफर कर दिया गया लेकिन रास्ते में ही इसने दम तोड़ दिया अराजुक मेर बहुत है? अरिए माय जस्थिएो मेरी हिरे रास्तव के प बलकस्ताल षीमियर फिर भीरमाच मेरुन वाहरा विजर मतुक दोबगाई ओपन कास्ट माइन्स में सुरक्षा गाड के रूप में तैनात पंचानन महतों की हत्या अग्यात अपराधियों ने कर दी घटना के बाद मृतक के शव का पोस्माटम गिरेडी सदर स्पताल में कराया गया इस मामले में फिलहाल पुलिस ने संदे के आधार पर एक व्यक्ति को गरफतार किया है और आगे की परताल कर रही है बनियाडी में हुए सुरक्षा गाड की हत्या मामले में गुरवार को एक की गिरफतारी हुई है घटना को लेकर सदर स्पताल में भारी भीड रही इस दौरान मृतक पंचानन महतों के शव को बनियाडी भी ले जाया गया बताया गया की पचंबा के मगही टोला के रहने वाले पंचानन महतों बनियाडी ओपन कास में सुरक्षा कर्मी के रूप में तानात थे बुद्वार की रात अचेत अवस्था में कुछ लोग उन्हें उनके घर के बाहर छोड़ कर फरार हो गये थे बाद में उनके परिजनों ने उन्हें सदरस्पताल लाया जहां चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोशित कर दिया घटना के बाद सुभा तक कोहराम मचा रहा पुलिस भी जाजपरताल करती रही घटना से परिजनों में भारी आकरोज देखने को मिला फिलहास संदेह के आधार पर एक की गरफतारी हुई है वहीं पुलिस पूरे मामले की जाजपरताल कर रही है को दिना शोलह नोग दोजया अग प्रिश्पो पंचानल माफ्तों परती दिस तरह से डिवटी पर आते हैं और भर से चार बज़े निखले डिवटी के लिए और अपना डिवटी करते हो तो अब दिवटी के करम में ही उनका रत्प्या करके अउनको अपना गाँ पंचानल माता का गाँ महाईया टुला नहीं इसे साब ज़े साब बज़े करीम उसको डेट वडी को फैक दोता है पुरा ग्रामिन उसका पीछा करते करते उनको पगड़ लिए उनका तंचानल महतों का मोट सर्कील भी डिप्टी को ही ऑफिस के पास्ट हाँ है गादी स्रीडामपुर इस सद्प्षिखा इंडस्ट्री जनमक फैक्टरी में काम करने के दौरान देवरी निवासी 22 वर्सिया युवक अक्षे कुमार तिवारी की करेंट लगने से मौत हो गई बता गया कि वह फैक्टरी में रंग रोगन का काम कर रहा था इसी दौरान करेंट लगी और उसकी मौत हो गई इदर भागपा माले ने फैक्टरी मालिक से घटना को लेकर मौावजे की मांग की है मुफसिल थाना छेतर के गादिस ररामपूर में संचालित देपसिखा इंडस्टरीज नामक फैक्टरी में करेंट लगने से एक कामगार की मौत हो गई मृतक का नाम अक्षै कुमार तिवारी है जो देवरी थाना छेतर का रहने वाला था और इस फैक्टरी में रंगरोगन का काम कर रहा था बताया गया कि काम के दोरान ही करेंट लगने से इसकी मौके पर ही मौत हो गई मृतक के उम्र महज 22 साल है घर में तीन भाईयों में ये सबसे छोटा भाई था गटना के सूचना देकर फैक्टरी मालिक सचिन गुपता से मौआउजे की बात की गई वहीं मुफसिल पुलिस भी मामले के जांश परताल कर रही है गटना से परिवार सोका कुल है परिजनों का रोरो कर बुरा हाल हो उठा है गुरुवार की सुबह पुलिस ने सदर अस्पताल पहुँच कर पंचनामा दर्श किया और सव का पोस्ट माटम करा कर उसे परिजनों के सुपुर्द कर दिया गटना को लेकर भागपा माले के लोगों ने मुआउजे के पहल की उसका कितना सेलेरी था उसका 50% के हिसाब से एज को घुना कर दिया जाता है तो हम लोग के पास चार्ट रहता है उस चार्ट से अगर एक रुपिया भी कम दिया जाता है तो कितना भी सेटिंग हो जाए आपस में उस पर फिर से एक सवाल कर देंगे और फैट्री मालिक को ब बात कर रहे हैं उस वारता में हम सामिल नहीं होंगे च्वी ये परमपरा के खिलाफ है कि आप लास रखा हुआ है सदर होस्पिटल में और आप बात कर रहे हैं जणडा मैदान में दस बज़ी रात को और उपर से साधा कागई ये बनागा तो मंगना आई है चुकि घर का आ ये कुल्पियक कम नहीं होना चाहिए जो सरकारी रे और वही हम लोग दिमांड करते और अभी हम लोग किसी कौट लाग किसी चौदा लाग भी दिलवाए हैं तो हड़ बढ़ाना नहीं है गलती से साइन नहीं कर देना धाय लाग चाहिए काई तीन लाग चाहिए और रोने फ खुटा बांध टोला में सड़क हाथसे में कुर्बान अंसारी नामक व्यक्ति की मौत हो गई बताया गया कि वे सड़क किनारे से सबजी खरीद रहे थे इसी दौरान यह हाथसा हुआ वहीं पोलस ने मोटरसाइकल चालक को अपने कबजे में ले लिया है और शव को पोस्टमाटम के लिए गिरेडी सदरस्पताल भेज दिया बेंगाबाद थानचेतर के खुटा बांध टोला में सड़क हाथसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई गटना के बाद सव को पोस्टमाटम के लिए सदरस्पताल लाया गया बताया गया के खुटा बांध टोला के रहने वाले कुर्बान अंसारी सड़क के किनारे लगे सबजी की दुकान से सबजी खरीद रहे थे इसी दोरान विप्रित दिशा से आई मोटर साइकिल ने इन्हें अपनी चपेट मिले लिया इस क्रम में मोटर साइकिल चालक खुद भी गिर पड़ा गटना में मौके पर ही कुर्बान अंसारी की मौत हो गई गटना के सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची और मोटर पाटम के लिए गिरेडी सदर अस्पताल भेज दिया उनका राम कुर्बान अंसारी कहा रहते था है क्या हुआ था उसका कल एक बायक मार दिया रोड गिनारे को वही कल चार चार वजे साम के यह क्या चीज़ से था यह सबजी लेने के लिए रुके हुए था पैदे उन चल यह बगरा पेट्रोल पम है थोड़ा सा उसके बगर दिया है क्या नम हो आपका है आप लोग थानम आवेदन दिये हैं हाँ आवेदन दिये हुए राष्ट्रिय मजदूर कॉंग्रेस के प्रदेश संयुक्त महासचीव अशोक कुमार सिंग ने बताया कि राजे में हो रहे भूमी विवात पर इन्होंने अपना संचिप्त सुझाओ मुख्यमंत्री को दिया है कहा कि भू माफ्याओं द्वारा सरकारी जमीन जंगल पहाड और धार्मिक स्थलों की जमीन कबजा की जा रही है जिसे लेकर यह मुख्यमंत्री से मिलकर भी अपनी बातों को रखेंगे राश्ट्रिय मजदूर कॉंग्रेस के प्रदेश संयुक्त महासचीव अशोक कुमार सिंग ने राज्य के मुख्यमंत्री को राज्य में हो रहे भूमी विवात पर अपना संचिप्त सुझाओ दिया है इस आशे का एक लखेत आवेदन इन्होंने मुख्यमंत्री को प्रेस स्थलो पर जमीन पर कबजा किया जा रहा है लेकिन कानून के लचीलेपन की वज़ा से मामला सुलज नहीं पा रहा और इससे रसूखदार लोग लाभानवित हो रहे हैं वहीं आम लोगों को परिशानी जहेलनी पड़ रही है इन्होंने कहा कि ये मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी बातों को रखेंगे पर है अभी आपने घर में जरुआ जमीन पर रश्टी रोक लगा दिया बहुत अश्या कम किया अब दूसरी और जो रहती जमीन है उसका रश्टी होगा तब तक नहीं होगा जब तक कि LPC अंचलिकारी से प्राप्त नहीं करेंगे LPC प्राप्त करने के लिए उस रहियत को कितना घुच देना पड़ता सब स्विधित है कि जब तक तरह को काफी परशानी का सवना करना करना पड़ा हमने कहा है आप आइस आउनलाइन के जवाने में चार तरह का केंप्यूटर आप तई किजिए एक रईश्टिर केहां लगा ही है एक 가서 एक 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 सी एक रजाद सचीब केहां लगा ही जो ही आँ अलबी सी सी ओ देते हैं चारो तरफKO महल लिंक हो गया कोई पर्मानपत अलग से लेने की जुरत नहीं वह LPC के बाद जब रश्ट्री होता है जो ही सियो के यहां चला गिया कि मुकादमी का जमीन मुकादमी ने खरीद लिया सियो साहब एक सब्दा के अंदर उसका मोटेशन करके निक्षे के माध्यम से रसीद उस रहियत के घर पर भेजबा दीजिए और माल अपना निकाय के पदादिकारी को आप जिम्हारी दीजिए चिनित करके कि यह इतना जमीन आपके जिमा हमने दिया इसकी सुरक्षा आपको करना है जो अंचल के अंदर है गरामिन शेतर में है वो अंचल दिकारी को चिनित करके दीजिए उसका सुची बनाईए कि इसके जिम्हारी आपकी इसको सुरक्षित रखना है जो ही पदादिकारी ट्रांसफर हो जाता है एक सियो जा रहे हैं वो सुची दूसरे सियो को देंगे और भोतिक सत्याबन कर लेंगे जितना जमीन हमने किनित करके दिया है इसमें आप देख लिजिए एक भी जमीन कहीं गड़ड हुआ है क् इस तरह से अगर समुचे राज में हमारे पदादिकारी उपाईव के माध्यम से सुची जिला का राज में सेंकलित हो जागा एक जिले में कितने एकड़ जमीन सरकारी है चर्च का है मंदिर का है मस्जिद का है आम है खास है और ऑनलाइन के जबाने में जितना गड़ड़ी इस परकार से हर मैंने मुनिटरिंग की जिम्हेवारी जिला के अंदर अपर समारता को दीजा कि कितने सुची में ये लोगित का जमीन है एक गड़बर नहीं हुआ गया और कितने का मोटेशन हुआ, कितने का रश्टी हुआ, कितने का LPC हुआ, यह चारों इंटरनेट के माध्यम से सरकार के पास चिनित होगा, कहीं ने कोई भू माफ्या कब जा करेगा, ने किसी रहियत को करवड़ी है, इसी बिंदू पर हमने आज सुझाओ पुस्मिंत्री को भ प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के जन्म दिवस पर आयोजित हुए कई कारिक्रम, भाजपनेता संजित सिंग ने किया रक्तदान, तो मेर सुनिल पासवान ने बाटे फल, इधर अखिल भार्दिये सर्व वैस से महासभा ने केक काटकर किया इस दिवस को सेलिब्रेट बन्याडी ओपन कास्ट के सुरक्षा गाड की हुई हत्या मचा कोहराम, जाजपरताल में जूटे पुलिस और जर्यागादी में नदी में डूबने से एक तीन वर्षी बच्चे की हुई मौत, सोक में डूबे परिजन, सदर अस्पताल से बिना पोस्ट माटम कराए, बच्चे के सव को घर ले गए परिजन तो दर्शकों ये था हमारा आज का न्यूजंक, आज कैंक में बस इतना ही कल फिर होगी मुलाकात, कुछ आन्य खबरों के साथ तब तक के लिए दीजे मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाज़त, नमस्कार